पाकिस्तानी रक्षामंत्री के अनुसार पाक छोटे या बड़े युद्ध्य के लिए तैयार पाकिस्तानी रक्षामंत्री क्वाजा आसीफ ने कहा है कि पाकिस्तान छोटे या बड़े किसी भी तरह की युद्ध्य के लिए तैयार है तता भारती नेत्रुत्व के युद्धोनमाद में आने की स्तिती में वो भारत को बहुत शती पहुँचाएगा उनका यह बयान सेना प्रमुग जनरल दरबीर सिह सुहाग के उस बयान के बाद आया है कि भारत भविश्य में त्वरित और छोटी लड़ाई के लिए तैयार है रेडियो पाकिस्तान के कारेक्रम में भाग लेते हुए आसिफ ने कहा कि पाकिस्तान अमन में यकीन करता है लेकिन किसी भी आकरमन का कैसे जवाब देना है यह भी जानता है पाकिस्तानी रक्षा मंतरी ने यह भी कहा कि पाकिस्तानी सैना अब अधिक अनुभवी हो चुकी है और जानती है कि किस चुनोदी का कैसे जवाब दे रहा है बहराल आसिफ ने यह भी कहा है कि प्रधान मंतरी नवाज शरीफ शान्ती में विश्वास करते है मैंगलोर जा रही है कि एक्सपेस ट्रेन के पाँच जब्बे शुक्रवार को कुडलोर जीने के समीप पेट्री से उतर गए जिससे कम से कम 38 यातरी घाया लो गए घटनास्तल चेनने से लगभग 200 किलोमीटर दूरी पर है पुलिस और एलव अधिकारियों ने बताया कि ये हाथसा वृद्धा चलम के पुवा नूर में देर रात करीब दो बज़े हुआ उन्हें ने बताया कि गाया लोगों को समीप परती अस्पतालों में भड़ती कराया गया है हाथसे के बाद इस व्यस्ततम मार्ग पर कुछ देर के लिए ट्रेन सेवाए बाधित हो गई अधिकारियों ने बताया कि बाद में ट्रेने वेकलपिक मार्गों पर चलाई गई लेकिन वे विलम से चल रही है भाजपा ने कहां बादचीत और आतंगवाद साथ साथ नहीं चल सकते हैं भाजपा ने पाकिस्तान पर हुडियत के साथ बैठक को लेकर एनसेस तरिये बादचीत रत करके तुछ हरकत को आगे बढ़ाने का आरोफ लगाया केंद्रिय मंतरी एवं भाजपा के वरिष्ट नेता राजियो प्रताप रूडी ने कहा कि शिमला समझोते में यह बहुत ही स्पष्ट है कि इसमें किसी तीसरे पक्ष का हस्तक शेप नहीं हो सकता यह सब तुछ हरकत है जिसे पाकिस्तान आगे बढ़ा रहा है बाचीत सीधी होनी चाहिए या आतंगवाद पर होनी चाहिए पर आतंगवाद के साथ नहीं उन्हेंने कहा कि भारत का रुक्स पष्ट है कि आतंगवाद और बाचीत साथ साथ नहीं चल सकते हैं आतंगवाद पर बाक्चित हमेशा होगी और इस पर बिल्कुल समझोता नहीं हो सकता